धैर्य हमारी अमूल्य निधि है। धैर्य हमें मानसिक रूप से दृढ़ बनाता है। हमें कभी-कभी धैर्य रखना कठिन होता है। हम प्रभु ईसा से प्रार्थना करते हैं और यह अपेक्षा करते हैं कि वे हमारी प्रार्थना तुरंत सुन लें, पर हमारे मन के अनुरूप कार्य नहीं होने पर हम हताश हो जाते हैं। हम सोचते हैं कि प्रभु हमारी प्रार्थना नहीं सुन रहे, पर ऐसा नहीं है। हमें प्रार्थना के साथ धैर्य की भी आवश्यकता है। हर परिस्थिति में धैर्य रखना आसान नहीं, पर यह विश्वास रखना चाहिए कि प्रभु ईसा हमारी सुनते हैं और सदैव हमारे साथ हैं। प्रभु ईसा से उपवास काल में हम धैर्य के लिए प्रार्थना करें, पवित्र ग्रंथ के अनुसार, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए अपनी योजनाएं जानता हूं। यह प्रभु की वाणी है। तुम्हारी हित की योजनाएं, अहित की नहीं। तुम्हारी आशामय भविष्य की योजनाएं। जब तुम मुझे पुकारोगे और मुझसे प्रार्थना करोगे तो मैं तुम्हारी प्रार्थना सुनूंगा। जब तुम मुझे ढूंढोगे तो मुझे पा जाओगे।